हेलो एवरीवन, हम लोग समझते हैं recruitment के बारे में, ठीक है ना। हम लोग समझेंगे किस चीज़ के बारे में, तो recruitment के बारे में कि एक एचआर के एंड से, मतलब ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के एंड से recruitment क्या चीज़ होता है, इसको हम लोग समझेंगे। तो देखिए, सबसे पहला चीज़ है जॉब एनालिसिस। मतलब एक एचआर जब भी रिक्रूट करता है तो सबसे पहले क्या करता है, जॉब को एनालाइज करता है, मतलब जॉब एनालिसिस। ये क्या है कि डिफाइंड रोल्स, इसमें दो चीज़ें हैं, एक है डिफाइंड रोल और दूसरा है create job descriptions. Defined roles का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए, सपोज कीजिए कि कोई भी पोस्ट के लिए recruitment है, तो उस पोस्ट के लिए जो recruitment है तो उसका क्या रोल है, इसको डिफाइन करना, ठीक है। जैसे मान लीजिए, सपोज कीजिए कि एक जो है सो एचआर डिपार्टमेंट को एक रिक्रूट करना है बिजनेस एनालिस्ट का, ठीक है ना। एक बिजनेस एनालिस्ट जो है सो जूनियर लेवल पे उसको रिक्रूट करना है। तो अगर एक बिजनेस एनालिस्ट रिक्रूट करना है या फिर एक जो है सो सॉफ्टवेयर डेवलपर रिक्रूट करना है, जैसे सपोज कीजिए कि जो है सो एक सॉफ्टवेयर डेवलपर ही रिक्रूट करना है, तो सॉफ्टवेयर डेवलपर क्या क्या जॉब रोल्स होगा, मतलब उसका सबसे पहला चीज़ कि क्या क्वालिफिकेशंस होगा, दूसरा क्या क्या स्किल्स उसको पता है, और क्वालिफिकेशंस और स्किल्स ये सब जो चीज़ें हैं वो किसके अंदर आती है, तो जॉब रोल्स की, और उसको किस पोजीशन पे अपॉइंट किया जाएगा, ठीक है, उसको आ, किस पोजीशन के लिए अपॉइंटमेंट करना है। जैसे मान लीजिए कि सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए अपॉइंट करना है, जैसे फ्रंट एंड सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए या बैक एंड सॉफ्टवेयर डेवलपर के लिए इस रोल पे जो है सो उसको रखना है, तो उसको क्या क्या चीज़ क्वालिफिकेशन होना चाहिए उनके पास, और क्या उसका जो है सो स्किल्स, क्या क्या स्किल्स उनको आना चाहिए कैंडिडेट को। तो ये चीज़ है डिफाइन रोल्स, रोल्स को डिफाइन करना। दूसरा क्रिएट जॉब डिस्क्रिप्शन। अगर मान लीजिए कि उसको अपॉइंट किया जाता है तो उसको क्या क्या टास्क जो है सो वो परफॉर्म करना पड़ेगा, क्या क्या एक्टिविटीज़, मतलब क्या क्या जो है सो वर्क करना पड़ेगा, ये डिफाइन करता है जॉब रोल डिस्क्रिप्शंस में, ठीक है। उनको क्या जो है सो कंपनसेशन मिलेगा, ये सारा चीज़ की क्या टास्क है, क्या कंपनसेशन मिलेगा, मतलब क्या जो वेजेस है या सैलरी है वो किस तरीके से मिलेगी, ये सारा कुछ है क्रिएट जॉब डिस्क्रिप्शन। तो ये दोनों काम, जॉब रोल्स को भी क्रिएट करना और जॉब डिस्क्रिप्शन को भी क्रिएट करना, ये दोनों काम किसका है, तो ह्यूमन रिसोर्स डेवलप डिपार्टमेंट का है। कि recruitment जब भी करेगा तो recruitment के अंतर्गत सबसे पहला जो चीज़ आता है वो क्या है, जॉब एनालिसिस। दूसरा जो पॉइंट है वो है सोर्सिंग कैंडिडेट। अब मान लीजिए कि आप जो है सो उसने ये डिफाइन कर लिया कि हमको एक सॉफ्टवेयर डेवलपर रखना है और उसके लिए ये स्किल्स होना चाहिए, ये क्वालिफिकेशंस होना चाहिए, इस पोजीशन पे हम हायर करेंगे, इतना कंपनसेशन देंगे, ये सारा चीज़ जब क्लियर हो गया तो उसके बाद आता है कि आखिर कैंडिडेट को हम लाएंगे कहाँ से। तो कैंडिडेट को लाने के लिए क्या है कि वो क्या करेगा, तो पोस्ट डालेगा।
कोई भी Human रिसोर्स डिपार्टमेंट का लोग क्या करेगा तो एक पोस्ट डालेगा। कहाँ पोस्ट डालेगा, तो जैसे लिंक्डइन है या फिर और कोई जॉब का जो प्लेटफॉर्म है उस पर पोस्ट डालेगा, या फिर जो है सो अपना जो उसका खुद का जो है सो वेबसाइट अगर है तो उस वेबसाइट पे क्या करेगा तो कैरियर में वो पोस्ट करेंगे कि हाँ भाई ये स्पेसिफिकेशंस का हमको रिक्वायरमेंट है। तो ये है कि सोर्सिंग कैंडिडेट, वहाँ से कैंडिडेट क्या करेंगे तो फॉर्म को फिलअप करेंगे और मैक्सिमम कैंडिडेट तक वो रीच कर पाए, ये उसका कोशिश होता है जिससे वो अच्छे टैलेंट को लेकर के आ सके। तो सोर्सिंग कैंडिडेट में टारगेट ये होता है कि वो क्या करे तो जो मैक्सिमम कैंडिडेट है, ठीक है ना, मैक्सिमम कैंडिडेट को वो क्या कर पाए तो अप्रोच कर पाए। और इस अप्रोच के लिए वो सोशल मीडिया का जो साइट्स है, प्लेटफॉर्म्स है, उसका इस्तेमाल करते हैं, अपना जो उसका खुद का Organization का वेबसाइट है उसका इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारा करके वो recruitment चैनल्स का इस्तेमाल करके इनरीच करते हैं बहुत सारे कैंडिडेट के पास कि मैक्सिमम लोग उसके जॉब का जो रिक्वायरमेंट उन्होंने डाला है, जो पोस्ट डाला है, उसको क्या कर सके तो फिलअप कर सके। उसके बाद है एम्प्लॉयर ब्रांडिंग, मतलब उसको अट्रैक्ट भी करते हैं वो कैंडिडेट्स को कि अगर आप हमारे साथ काम करते हैं तो हमारे ऑफिस का ये कल्चर है, हमारे पास ये ये कंपनसेशन है, ये बेनिफिट्स है जो एम्प्लॉय को देते हैं, ये पे स्केल है जिस पे हम लोग आपको हायर करेंगे। तो दोनों चीज़ें हैं, एक है recruitment चैनल का इस्तेमाल करते हैं और एम्प्लॉय एम्प्लॉयर का क्या करते हैं तो ब्रांडिंग करते हैं कि हमारे साथ अगर आप एसोसिएट होते हैं तो ये चीज़, ये फैसिलिटीज़ हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। ये सारा काम इसलिए करते हैं कि वो अच्छे से अच्छे टैलेंट को एक्वायर कर सके, ठीक। अब इसके बाद recruitment में तीसरा जो प्रोसेस है वो है सिलेक्शन का प्रोसेस, ठीक है ना। सिलेक्शन में सबसे पहला काम है स्क्रीनिंग। अगर मान लीजिए कि उन्होंने डाला कि हम जो सॉफ्टवेयर डेवलपर को रखना चाहते हैं उसका जो एक्सपीरियंस है वो मिनिमम टू इयर्स होना चाहिए कंसर्न फील्ड में, तो अब बहुत सारे लोग उसको फिल किए, किसी का एक्सपीरियंस वन ईयर भी है, किसी का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा भी है और वो जॉब रोल वैसा नहीं है, तो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस वाले लोगों को भी जो है सो अगर रखना है तो उसको देख करके रखना है। तो ये सारा कुछ के लिए क्या करेंगे तो सबसे पहला काम है वो है क्या, तो स्क्रीनिंग। मान लीजिए जिस पोजीशन के लिए हमको ज़रूरत है उसी पोजीशन के लिए उसी डोमेन का लोग कितना है जो अप्लाई किया है, तो उसका क्या करेंगे हम लोग सबसे पहले स्क्रीनिंग, ठीक है ना। स्क्रीनिंग मतलब कि फॉर्म है, मान लीजिए कि 500, सपोज कीजिए कि आप कोई पोस्ट निकाले, 500 फॉर्म आपके पास आया है, तो आपका काम है कि उसको स्क्रीनिंग करना, कि छांटना कि भाई ये हम जो पोस्ट के लिए recruitment निकाले हैं उसके लिए एक्चुअली में कितने लोग जो हैं सो एलिजिबल हैं, तो उसका लिस्ट अलग करना और बाद बाकी को क्या करना, हटा देना, साइड करना, ठीक है। तो ये काम है स्क्रीनिंग का। अब जब स्क्रीनिंग हो चुका है कि हाँ भाई 500, मान लीजिए सपोज कीजिए कि 500 लोगों ने अप्लाई किया, इसमें से स्क्रीनिंग करने के बाद अब 200 एप्लीकेशंस इनके पास है। तब इस 200 का इन्होंने क्या किया तो प्रोसेस है इसके बाद कि इंटरव्यू करेंगे। इंटरव्यू करेंगे तो उसमें वो आइडेंटिफाई करेंगे कि वास्तव में इन्होंने जो लिखा है स्किल्स, ये स्किल्स इनको आता है कि नहीं आता है। इसके बाद जो है सो जिस टीम में इनको काम करना है उस टीम के लोगों का क्या रिक्वायरमेंट है, इनके पास जो स्किल्स है वो स्किल्स को मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये सारा चीज़ काम जो है सो प्रोसेस किसका है, तो इंटरव्यू का प्रोसेस है। इंटरव्यू के बाद उसका जो है सो असेसमेंट करते हैं। असेसमेंट मतलब प्रॉपर एक तो इंटरव्यू में पूछ लिए, उसके बाद असेसमेंट में मतलब कि उसका हैंड्स ऑन, बहुत सारे कंपनी में अभी है कि एक छोटा सा प्रोजेक्ट दे दिया सिमिलर, आप उस प्रोजेक्ट को बना करके दिखाइए तो उनको ये बात जो है सेटिस्फेक्शन हो जाता है कि हाँ भाई ये इस तरीके का प्रोजेक्ट बना सकता है। जैसे मान लीजिए सपोज कीजिए कि एक जो है सो इस लाइट के टेस्टिंग का ही कंपनी है, तो बता देगा कि हाँ भाई लाइट का ये ये टेस्ट आप करके बताइए। अगर आप इस तरीके का टेस्ट परफॉर्म करते हैं तो इसका मतलब है कि आपको लाइट का टेस्टिंग पता है। तो इसको हम लोग कहते हैं असेसमेंट, प्रॉपर असेसमेंट करना। तो ये है सिलेक्शन का प्रोसेस, स्क्रीनिंग, स्क्रीनिंग के बाद उसका इंटरव्यू, इंटरव्यू के बाद असेसमेंट। तो ये तीन प्रोसेस है किसका, तो सिलेक्शन का। अब जैसे मान लीजिए 200 लोग आया इंटरव्यू में, असेसमेंट में मान लीजिए 50 लोग बचा, तो इसके बाद अब इस 50 में वो क्या करेंगे, तो अपना क्रमबद्ध तरीके से मेरिट तैयार करके और जितना recruitment होगा उस हिसाब से वो क्या करेंगे, अपॉइंट करेंगे। अब इसके बाद जो प्रोसेस है वो है हायरिंग। अब जैसे मान लीजिए कि सारा इंटरव्यूइंग का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया, तो अब लास्ट जो प्रोसेस है, सेकेंड लास्ट सॉरी, ये क्या है एक्चुअली में हायरिंग। ये क्या है, ऑफर और नेगोशिएशन। वो उनको ऑफर करते हैं और फिर नेगोशिएशंस करते हैं सैलरी के लेवल पे, क्योंकि हर एचआर डिपार्टमेंट के लोगों का काम होता है कि जैसे मान लीजिए कोई एम्प्लॉय है, उसको अगर सौ रुपये जो है सो सैलरी देना है, मतलब सौ रुपये का ये काम है, तो उनका कोशिश ये होता है कि ये काम हम नब्बे रुपये में चला लें, अस्सी रुपये में चला लें। अब ऐसा भी नहीं है कि आप जो है सो अस्सी रुपये में या नब्बे रुपये में जब काम चला रहे हैं तो फिर अच्छे कैंडिडेट को आप ऐसा नहीं कि स्किप कर दें। तो ये बात भी ध्यान रखना जो है ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का जो है सो जिम्मेवारी है। तो ऑफर और नेगोशिएशंस, ऑफर भी करना है और नेगोशिएट भी करना है कि हाँ ठीक है, मतलब कि जो है सो कैसे भी जो है सो उसको एक्वायर कर ले, अच्छे टैलेंट को हम रखें, अच्छे कैंडिडेट को रखें। उसका जैसे ये ऑफर लेटर को अगर कोई एम्प्लॉय जो है सो एक्सेप्ट करते हैं और फिर उनको जो है सो रिटर्न मेल करते हैं कि हाँ I will accept your offer letter, तो फिर उनका ऑन बोर्डिंग कराना। ऑन बोर्डिंग मतलब कि अगर जो एम्प्लॉय पहुंचेगा काम करने के लिए, जो स्टाफ जो है सो कैंडिडेट, तो वो सबसे पहले ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट को रिपोर्ट करेंगे और ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का ही काम है कि उनको उनके जो टीम है उस टीम से मिलवाना और उस टीम में उनको बताना, इंट्रोड्यूस करवाना और सारे लोगों से कि वो अच्छे से जल्दी वेल सेटल हो जाए उस प्रोजेक्ट के लिए और काम करना जो ऑर्गेनाइजेशंस के गोल के लिए काम करना स्टार्ट करें। तो ये जो फोर्थ पॉइंट है वो क्या है, हायरिंग। इसके बाद है इवेल्युएशन और इम्प्रूवमेंट। अब ऐसा नहीं कि हायर करके आप एम्प्लॉय को छोड़ दिए, अब एम्प्लॉय को जो आप हायर किए इतना प्रोसेस के साथ, तो आप Human रिसोर्स डिपार्टमेंट का ये भी काम है कि आप उसके बारे में प्रॉपर फीडबैक लेते रहें कि कैसा काम चल रहा है, नहीं चल रहा, तो उसके लिए उसका इवेल्युएशंस करते रहें। तो इवेल्युएशन और इम्प्रूवमेंट, उनका प्रॉपर फीडबैक ले और कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट के लिए उनको जो है सो मेल करें, या फिर अगर किसी तरीके की प्रॉब्लम है तो उसको समझे, सुने और वो कैसे इम्प्रूव करेंगे इसका भी ध्यान रखना ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का काम है कि फीडबैक लें और प्रॉपर उनके इम्प्रूवमेंट का ध्यान रखें कि कैसे जो एक स्टाफ को आपने रिक्रूट किया था, एक एम्प्लॉय को रिक्रूट किया था, वो किस तरीके से अपने करियर में बढ़ रहा है और साथ ही साथ जो है सो Organization के मेन जो Organization का गोल है उसके लिए काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो ये दोनों चीज़ पता चलेगा फीडबैक, और फीडबैक में अगर जिस हिसाब से रिक्वायर्ड है उस हिसाब से इम्प्रूवमेंट के लिए आप उनको बताएं कि आप इस तरीके का इम्प्रूवमेंट करें। तो ये चार चीज़, पांच चीज़ों के बारे में हम लोगों ने समझा recruitment के बारे में कि recruitment ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के एंड से किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है अगर आपको रिक्रूट करना है, कोई स्टाफिंग के लिए recruitment करना है किसी पोजीशन के लिए, तो आप किन किन बातों का ध्यान रखें। Okay, thank you.